जिंदगी चारों तरफ से भाग्य की घटनाओं से भरी पड़ी है। हो सकता है कि कभी आप एक पार्टी में जाते हैं जहां आपकी मुलाकात एक ऐसे व्यक्ति से हो जाती है जो अपना खुद का स्टार्टअप करने की सोच रहा है और किस्मत से आप खुद भी कुछ महीने बाद उस स्टार्टअप का हिस्सा बन जाते हैं। या फिर आप लेक्चर के दौरान किसी कामयाब इंसान के साथ बैठने में खुद को बहुत ही भाग्यशाली महसूस करते हैं क्योंकि वो आपके सपनों का इंसान है। पर असल में कई सारी घटनाएं जिनका कारण हम भाग्य को मानते हैं, भाग्य से संबंधित नहीं होती हैं। उनके होने की वजह दी जा सकती है। जैसे कि ऊपर वाले उदाहरण में अगर आप बात करने में शर्माते तो शायद आप उस स्टार्टअप से नहीं जुड़ पाते। इसलिए कह सकते हैं कि सामाजिकता से हम अवसरों की भविष्यवाणी कर सकते हैं। इसी तरह दूसरे उदाहरण में अगर आप उस लेक्चर में न जाते तो उस कामयाब इंसान से मिल ही न पाते और इस तरह से वो आपके लिए आपका आदर्श न बन पाता। इसलिए ये कहा जा सकता है कि करीबी के आधार पर हम पहचान की भविष्यवाणी कर सकते हैं। हम अपनी ज़िंदगी में होने वाले हर एक चीज़ को नियंत्रित नहीं कर सकते हैं, लेकिन कुछ तत्वों के आधार पर भाग्य की हम भविष्यवाणी कर सकते हैं और भाग्य के अनुसार अपने व्यवहार को ढाल कर हम किस्मत को अपनी भलाई के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए विस्तार से जानते हैं कि क्यों भाग्यशाली लोग भाग्यशाली होते हैं और कैसे आप भी भाग्यशाली बन सकते हैं। इसके अलावा आप सीखेंगे कि कैसे ज़रूरत के हिसाब से ढलने की कला और एक अच्छा पहला प्रभाव यानी फर्स्ट इंप्रेशन आपका भाग्य बढ़ाएगा। क्यों अंत में प्रदर्शित करने वाले फिगर स्केटिंग के खिलाड़ियों के जीतने के मौके अधिक होते हैं? अपने मूल स्वभाव को कैसे बदलें और उसे और ज्यादा आत्मविश्वासी और जिज्ञासु बनाएं। पहला सबक, अंत में आना आपकी किस्मत चमका सकता है। बात चाहे नौकरी की हो, पदोन्नति की हो या फिर हो किसी रोमांटिक घटना की, आपने कभी ना कभी किसी ना किसी व्यक्ति को ये कहते जरूर सुना होगा कि यार वो तो अच्छा हुआ कि मैं सही वक्त पे सही जगह पे था। इस सदियों से चले आ रहे वाक्य में कुछ तो सच्चाई छुपी है, कम से कम सही वक्त शब्द में तो जरूर छिपी है। अक्सर भाग्य अंत में आने पर निर्भर करता है, जैसा कि हम सोचते हैं उसके ठीक विपरीत। ऐसी परिस्थितियों में जहां पर लोगों, चीजों या फिर परफॉर्मेंस को एक दूसरे की तुलना में जांचा जाता है, आपका आखिर में जांचा जाना आपकी कामयाबी या कहें किस्मत के मौकों को काफी हद तक बढ़ा सकता है। उदाहरण के लिए यूरोपियन फिगर स्केटिंग चैंपियनशिप पर उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर 2004 तक किए गए एक विश्लेषण में पाया गया कि सबसे पहले खेलने वाले स्केटर के जीतने की प्रायिकता तीन प्रतिशत थी, जबकि सबसे आखिर में खेलने वाले स्केटर के जीतने के मौके करीब चौदह प्रतिशत थे।
कुछ लगभग इसी तरह के नतीजे सिंक्रोनाइज्ड स्विमिंग चैंपियनशिप और यूरोविजन गायन प्रतियोगिता में भी देखने को मिले। ऐसा क्यों हुआ? देखिए, इंसानी दिमाग इस तरह से काम करने के लिए बना हुआ है कि ये किसी घटना में किस तरह से काम करेगा, ये उस समय तक उस घटना के बारे में मौजूद जानकारी और भावनाओं पर निर्भर करता है। चलिए घर ढूँढने यानी हाउस हंटिंग के उदाहरण से इसे समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए आप अपने लिए नया घर खरीदने की तलाश में हैं, तो आप जो पहला घर देखते हैं उसे आप अपने आदर्श घर यानी जिसके आप स्वप्न देखते हैं से तुलना करके जांचते हैं, क्योंकि अभी आपका दिमाग असली के रियल स्टेट के घरों के अनुभव से नहीं भरा पड़ा है। फिर इसके बाद जब आप दूसरा, तीसरा, चौथा और भी ज़्यादा घर देखने जाते हैं तो फिर आपका दिमाग पिछले देखे गए घरों की जानकारी से भर जाता है। इसके बाद जब आप कई सारे घरों का दौरा कर लेते हैं तो आपका मस्तिष्क विश्लेषण करने लगता है कि ये घर जितने भी घर मैंने अभी तक देखे हैं उन सब में से सबसे शानदार है। घर खरीदने वाले ज़्यादातर लोग पहले ही घर को देखकर कभी भी ये नहीं कहते कि ये घर शानदार है और मैं इसे ही खरीदने जा रहा हूँ। इसके बजाय वो पहले बहुत सारे घरों का दौरा कर लेते हैं और फिर अंत में विश्लेषण करते हैं कि कौन सा घर उनके लिए शानदार रहेगा। ठीक इसी तरह फिगर स्केटिंग के ज़्यादातर जज पहले खेलने वाले खिलाड़ियों को प्रायः पूरे अंक यानी कि 5.9 या 6 देने से कतराते हैं, चाहे किसी खिलाड़ी ने कितना भी अच्छा प्रदर्शन क्यों ना किया हो, क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर बाद वाले किसी खिलाड़ी ने शानदार प्रदर्शन दिखा दिया तो फिर तो उसे पहले वाले खिलाड़ियों से ज़्यादा अंक देना नामुमकिन हो जाएगा। इसलिए आखिर में खेलने वाले खिलाड़ियों को जज प्रायः अच्छे अंक देते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है कि इनके बाद तो कोई आने वाला है नहीं। किसी प्रतियोगिता में अंत में प्रदर्शन करना आपके भाग्य को चमका सकता है। इसलिए जब भी संभव हो किसी नौकरी के साक्षात्कार में या फिर किसी प्रतियोगिता में सबसे अंत में जाएं। दूसरा सबक, इंसानों को जानी पहचानी चीज़ें ज़्यादा पसंद होती हैं, इसलिए किसी जगह पर उस जगह के हिसाब से खुद को ढाल पाने का कौशल आपको भाग्यशाली बना सकता है। एक बार एक सामाजिक मनोवैज्ञानिक रॉबर्ट जजोक ने एक प्रयोग किया जिसमें उन्होंने पश्चिमी वर्णमाला को विदेशी वर्णमाला यानी चीनी मोनोग्राम में प्रदर्शित किया और फिर लोगों से पूछा कि उन्हें कौन सा वर्ण सबसे अच्छा लगा। तो इस पर उनमें से ज़्यादातर लोगों का जो जवाब था वो उस वर्ण पर था जो उन्होंने सर्वाधिक बार देखा था। ये प्रयोग एक्सपोजर इफेक्ट को और भी पुख्ता करता है, जिसके अनुसार लोग वे चीज़ें ज़्यादा पसंद करते हैं जो उनके लिए जानी पहचानी होती हैं। इस प्रभाव की एक बेहद क्रांतिकारी व्याख्या है जो इसे जायजोंक ने अपने शब्दों में कहा है।
अगर आप किसी चीज़ से घुले मिले हों तो इसका मतलब है कि उस चीज़ से आपको कुछ ना कुछ लाभ होने वाला है। इसलिए हम उस चीज़ को स्वाभाविक रूप से ज़्यादा पसंद करते हैं जिसे हम जानते पहचानते हैं, और ज़्यादातर हम उस चीज़ के साथ घुल मिल जाते हैं जिसके साथ हमारा शारीरिक रूप से जुड़ाव रहता है। उदाहरण के लिए एक अध्ययन बताता है कि प्रशिक्षण के दौरान शारीरिक रूप से करीब रहे दो पुलिस के जवानों के आगे चलकर अपने जीवन में अच्छे दोस्त बनने के काफ़ी मौके होते हैं। बच्चों पर किया गया एक दूसरा अध्ययन बताता है कि कक्षा के बीच वाली सीटों में बैठने वाले बच्चों के उन बच्चों की तुलना में ज़्यादा दोस्त होते हैं जो कक्षा के कोनों में बैठते हैं, क्योंकि बीच में बैठने वाले बच्चे अपनी जगह के कारण पूरी क्लास के बच्चों से आसानी से बात करके घुल मिल सकते हैं। इसलिए अगर आपको लोगों से जान पहचान बनानी नहीं आती, उनसे बात करने में संकोच महसूस होता है, तो आप सिर्फ किसी पार्टी वगैरह में कोनों को छोड़कर मुख्य जगह में तशरीफ ले आइए। आपका आधा काम यूं ही आसान हो जाएगा। लेकिन ध्यान रहे, सिर्फ लोगों के आसपास रहने से ही दोस्ती नहीं हो जाती है। आपको उनके साथ घुलना मिलना और उनके हिसाब से खुद को ढालना भी आना चाहिए। अपना पहला इंप्रेशन मजबूत बनाइए, क्योंकि लोगों का आपके प्रति ज़्यादातर निर्णय आपके पहले इंप्रेशन से प्रभावित होता है। क्या संगीतकारों की शारीरिक दिखावट उनके मूल्यांकन की प्रक्रिया को प्रभावित करती है? इस पर एक बार शोध किया गया। शोध में जजों को अलग-अलग लड़कियों के वायलिन बजाते हुए वीडियो दिखाए गए। कुछ वायलिन वादक छोटे कपड़ों में थी, जबकि कुछ पेशेवर वायलिन वादकों के वेश में थी। खास बात तो ये थी कि हर वीडियो में वायलिन की एक ही रिकॉर्डिंग का प्रयोग किया गया था। लेकिन हैरानी की बात तो ये थी कि इसके बावजूद भी जजों ने पेशेवर वस्त्रों को पहने वायलिन वादकों को ज़्यादा बेहतरीन वायलिन वादक करार दिया। अध्ययनों से ज्ञात हुआ है कि लोग उन चिकित्सकों पर ज़्यादा भरोसा करते हैं जो कि अपने सूट के ऊपर सफ़ेद रंग का कोट पहने हुए होते हैं। हम ज़्यादातर बार अपने निर्णय लेने के लिए अपनी बनी बनाई धारणाओं का सहारा लेते हैं। सालों के इकट्ठे किए हुए अनुभवों से हमें लगता है कि सफ़ेद कोट पहने डॉक्टर ज़्यादा भरोसेमंद होते हैं और फॉर्मल कपड़े पहने वायलिन बजाने वाले लोग ज़्यादा काबिल संगीतज्ञ होते हैं। बहुत ही ज़्यादा बार हमारी किसी व्यक्ति को लेकर भरोसे की राय एक बहुत ही तेज़ आकलन पर निर्भर होती है और वो आकलन होता है पहला इंप्रेशन। इसलिए चाहे बात आपकी लिंक्डइन प्रोफाइल की हो, आपके कपड़ों की हो या फिर हो आपके हाथ मिलाने के तरीके की, हमेशा अपना पहला इंप्रेशन शानदार बनाएं, क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी होता है। तीसरा सबक, इंसान खूबसूरती की तरफ आकर्षित होता है, यानी सुंदर लोग ज़्यादा भाग्यशाली होते हैं। हम सब बहुत सारे लोगों को जानते हैं जो सुंदर होते हैं और उनकी यही सुंदरता उन्हें कामयाबी दिलाने में सहयोग करती है। और इसी तरह से हम सबकी ज़िंदगी में हमारे स्कूल या कॉलेज का वो खूबसूरत दोस्त भी होता है जिसे कॉलेज में हर चीज़ की कमान दी जाती थी।
लड़कियां उसकी तरफ आकर्षित रहती थी और आज वो किसी बड़ी कंपनी में लाखों रुपए कमा रहा होता है। वास्तव में सुंदर लोगों का भाग्य ज्यादा साथ देता है, क्योंकि दूसरे लोग स्वाभाविक रूप से उनकी तरफ आकर्षित होते हैं। अब क्योंकि जिस इंसान को हम अच्छी तरह नहीं जानते हैं, उसे समझने के लिए हम उसके जीन तो नहीं जान सकते ना, तो इसलिए हमारा दिमाग उसे समझने के लिए उस वक्त तक मौजूद जानकारी के आधार पर अनुमान लगाने लगता है। हमारे दिमाग को एक अच्छे रंग रूप, अच्छे बालों वाला इंसान ज़्यादा जीन संपन्न प्राणी लगता है, इसलिए हम आकर्षक लोगों को स्वाभाविक रूप से ज़्यादा पसंद करते हैं। इस तरह से हमारा दिमाग अपने आप ही अंदाजे लगाने लगता है, ये इंसान सुंदर है से इसके जीन पक्का अच्छे होंगे से लेकर ये इंसान बुद्धिमान और व्यवस्थित होगा। अगर आप सोचते हैं कि सुंदरता सांस्कृतिक रचना है तो इसे आगे पढ़िए। बहुत सारे शोध बताते हैं कि बहुत सारे अलग-अलग जाति, लिंग और संस्कृतियों के लोग इस बात पर सहमत होते हैं कि कौन सा व्यक्ति सुंदर है और कौन नहीं। ठीक उसी तरह जिस तरह छोटे बच्चे होते हैं। एक शोध में छह माह की उम्र के बच्चों को दो तस्वीरें दिखाई गईं, एक सुंदर और एक भद्दी। शोध में सामने आया कि बच्चे आकर्षक तस्वीर को ज्यादा देर तक निहारते रहे, तो आकर्षक लोग दूसरे लोगों के द्वारा ज्यादा पसंद किए जाते हैं, इसलिए वे ज्यादा भाग्यशाली होते हैं। उनकी किस्मत बहुत ही कम उम्र में चमक जाती है। एक अध्ययन बताता है कि जिन अभिभावकों के बच्चे दिखने में सुंदर होते हैं, उन्हें लोगों द्वारा दूसरे अभिभावकों की तुलना में अपने बच्चों की ज्यादा देखभाल करने वाला माना जाता है। सुंदर लोगों की लोग सामान्य लोगों की तुलना में ज्यादा मदद करते हैं। एक अध्ययन में शोधकर्ताओं ने कुछ छात्रों के यूनिवर्सिटी कागजात एक फोन बूथ में इस तरह से जानबूझकर रखे जिससे कि फोन बूथ पर आने वाले लोगों को लगे कि ये गलती से छूट गए हैं। उन कागजातों में कुछ कागजात सुंदर दिखने वाले लोगों के थे, जबकि कुछ सामान्य दिखने वाले लोगों के थे। हर डॉक्यूमेंट में प्रत्येक की तस्वीर और घर का पता लिखा गया था। शोध में सामने आया कि लोगों ने ज्यादातर उन छात्रों के कागजातों को उन तक पहुंचाने में मदद की जो कि दिखने में सुंदर थे। सामान्य सुंदरता वाले कम छात्रों के ही डॉक्यूमेंट उन्हें मिल पाए थे। तो कैसे हम में से वो लोग जो शारीरिक रूप से सुंदर नहीं हैं, अपना भाग्य बना सकते हैं? दरअसल हम अपने शरीर की पर्याप्त देखभाल करके उसे सुंदर बना सकते हैं, जैसे अपना पहनावा अच्छा करके, अपना शरीर मजबूत बनाकर और मेकअप करके भी। बाहरी सुंदरता ही सब कुछ नहीं है, इसलिए कभी भी अपनी दिखावट के प्रति ज्यादा परेशान न हो। इससे आपके आत्मविश्वास में कमी आ सकती है। आत्मविश्वास भी किस्मत को चमका सकता है, लेकिन कैसे, चलिए जानते हैं। चौथा सबक, आत्मविश्वास किस्मत के लिए अवसर निर्मित करता है। आपका आत्मविश्वास काफी हद तक आपकी परवरिश के माहौल पर निर्भर करता है।
एक लड़की के रूप में आपके भाग्यशाली होने के ज़्यादा मौके होंगे अगर आप किसी बार में अपनी जगह से उठकर किसी लड़के से बात करने उसके पास जाती हैं की तुलना में यदि आप सिर्फ किसी कोने में बैठकर सिर्फ सोचती ही रह जाती हैं। आत्मविश्वास यानी कॉन्फिडेंस तब आता है जब आप जोखिम से ज़्यादा मिलने वाले फल की फिक्र करते हैं। हमारे दिमाग के दो सिस्टम होते हैं। पहला होता है एक्टिवेशन सिस्टम, जो कि हमें मिलने वाले फल के बारे में सोचने के लिए प्रेरित करता है, और दूसरा होता है इनहिबिशन सिस्टम, जो कि हमें जोखिम से होने वाली चिंता और सरदर्द के बारे में सोचने के लिए उकसाता है। जब हम इनहिबिशन सिस्टम में होते हैं तो हम एक बार ट्राई करते हैं, शायद वो मान जाए, सोचने के बजाय इससे शर्मिंदगी के अलावा तुम्हें कुछ हासिल नहीं होगा सोचने लगते हैं, और यही हमारे आत्मविश्वास में कमी लाता है। वो लोग जो अपने इनहिबिशन सिस्टम से ज़्यादा ध्यान अपने एक्टिवेशन सिस्टम पर देते हैं, ज़्यादा भाग्यशाली माने जाते हैं, क्योंकि वो कई सारी परिस्थितियों में नहीं घबराते हैं। जैसे किसी व्यक्ति से प्रेम भरी बातें करना, नौकरी में प्रमोशन के लिए पूछना। आत्मविश्वास ही वो चीज़ है जो किस्मत के लिए मौके बनाती है। हालांकि कई लोगों के लिए अपने आप को इनहिबिशन सिस्टम से एक्टिवेशन सिस्टम में ले जा पाना आसान नहीं होता। सोचिए क्यों एक कामयाब खानदान में जन्मा अमीर लड़का ज्यादा आत्मविश्वासी और बेबाक होता है। एक अध्ययन बताता है कि एक संपन्न परिवार में जन्मा बच्चा जिंदगी के अपने पहले चार सालों में निराशा भरी बातों के मुकाबले पाँच लाख साठ हजार ज्यादा आशावादी बातें सुनता है। एक मध्यम वर्गीय परिवार में जन्मा बच्चा सिर्फ एक लाख आशावादी बातें सुनता है, जबकि एक गरीब परिवार में जन्मा बच्चा अपनी जिंदगी के पहले चार सालों में आशावादी बातों के मुकाबले एक लाख पच्चीस हजार ज्यादा निराशा भरी बातें सुनता है, यानी उनकी तारीफें कम और बेइज्जती ज्यादा होती है। समाज के निचले तबके के जन्म के कारण हीन भावना आना जाहिर सी बात है, और इसी हीन भावना के कारण हम खुद को कम भाग्यशाली महसूस करते हैं। पर इस हीन भावना के चंगुल से छूटना भी संभव है। अक्सर लड़कियों के बारे में माना जाता है कि वह गणित में स्वाभाविक रूप से कमजोर होती हैं, और कुछ ऐसा ही लड़कियों के गणितीय कौशल को लेकर किए गए शोधों से ज्ञात भी हुआ है। हालांकि एक शोध में लड़कियों को खुद को एक आदमी के जैसे सोचने को कहा गया और फिर इसके बाद उनके गणित का टेस्ट लिया गया। इस शोध में मिले नतीजे चौंकाने वाले थे। खुद को आदमी समझने से लड़कियों में आत्मविश्वास पनपा और उनके गणितीय कौशल में एक त्वरित वृद्धि हुई। अगर आप बचपन से ही आत्मविश्वासी हैं तो आप lucky हैं, और अगर आप नहीं हैं तो निराश होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक तरीका है जिससे आप आत्मविश्वासी बन सकते हैं, और वो तरीका है अपनी क्षमताओं और ताकतों को जानना और उन पे लगातार काम करना।
इस तरह से आप खुद को ज्यादा आत्मविश्वासी बना सकते हैं। पांचवा सबक, सच्ची कामयाबी के लिए मेहनत ही सब कुछ नहीं है, बल्कि सच में सफल होने के लिए आपको किस्मत के अलग-अलग टुकड़ों को पास लाने की जरूरत होती है। स्वीडन के एक मनोवैज्ञानिक कार्ल एंडरसन एरिक्सन ने एक अध्ययन में पाया कि दुनिया के सबसे शानदार संगीतकारों ने कामयाब होने के लिए अपने जीवन के औसतन दस हजार घंटे अभ्यास को समर्पित किए हैं। इस बात को लेखक ग्लैडवेल मैलकॉम ने किसी क्षेत्र का विशेषज्ञ बनने के लिए एक सूत्र का रूप दे दिया कि अगर तुम किसी चीज़ का दस हजार घंटे या उससे ज़्यादा समय तक अभ्यास करते हो तो उस चीज़ में महारत हासिल कर लेते हो। यह एक सिडक्टिव सिद्धांत है। इसके अनुसार आप खुद भी एक विश्व प्रसिद्ध परफॉर्मर बन सकते हो। आपको बस दस हजार घंटे अभ्यास की ज़रूरत है। लेकिन ये बात पूरी तरह सच नहीं है। कठिन परिश्रम और अभ्यास ही वो दो चीज़ें नहीं हैं जो आपको किसी चीज़ का विशेषज्ञ बनाती हैं। इसमें आपके जीन्स का भी योगदान होता है। जीन और खिलाड़ियों के कौशल के संबंधों पर शोध करने वाले विशेषज्ञों के अनुसार जीन्स का खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस पर इकतीस से लेकर पचासी प्रतिशत तक प्रभाव पड़ सकता है। इसलिए ओलंपिक में पदक जीतने वाले खिलाड़ी और ओलंपिक में सिर्फ प्रतिभाग करने वाले खिलाड़ी में केवल अभ्यास का फर्क नहीं होता है, जीन्स का भी प्रभाव पड़ता है। जीन्स और अभ्यास के साथ ही साथ संसाधन और स्थान जैसे कारक भी हमारी परफॉर्मेंस को प्रभावित करते हैं। जैसे हो सकता है कि प्रतिस्पर्धी स्कीइंग खेल के लिए अनुकूल जीन वाला कोई व्यक्ति ब्राजील के फाइवेला जैसी जगह में रह रहा हो। प्रतिकूल जगह और कम संसाधनों में रहने के कारण हो सकता है कि वो व्यक्ति कभी शीतकालीन ओलंपिक खेलों में प्रतिभाग ही न कर पाए, क्योंकि ब्राजील जैसे देश में बर्फ कम पड़ती है, इसलिए वहाँ स्कीइंग का अभ्यास कर पाना आर्थिक, भौगोलिक और सामाजिक रूप से आसान न होगा। तैराकी के बड़े खिलाड़ियों पर किए गए अध्ययनों से पता चला कि ज़्यादातर तैराक अच्छी आर्थिक स्थिति वाले परिवारों से आते हैं। आर्थिक रूप से कमज़ोर तैराक करियर में ज़्यादा आगे नहीं बढ़ पाते, क्योंकि उनके पास अलग-अलग प्रतियोगिताओं में जाने के लिए पर्याप्त पैसा नहीं होता। अमेरिका में ज़्यादातर अच्छे तैराक दक्षिणी कैलिफोर्निया जैसे जगहों से आते हैं, क्योंकि वहाँ पूरे साल भर धूप रहती है और वहाँ बड़ी संख्या में नहाने के लिए तालाब यानी कि पूल भी होते हैं। जीन, जगह और अच्छे संसाधनों के साथ ही साथ आपको मानसिक रूप से भी मजबूत होना चाहिए, क्योंकि अपने क्षेत्र का महारथी बनने के लिए आपको कभी भी मैं नहीं कर सकता हूँ जैसे नकारात्मक बातें न सोचने की ज़रूरत होगी, जिसके लिए आपको मानसिक रूप से मजबूत होना पड़ेगा। टॉम ब्रेडी जैसा सुपरस्टार फुटबॉलर अपनी कमियों और आलोचनाओं से निराश नहीं होता था, बल्कि उन्हें अपने स्वनियंत्रण और स्व सुधार के लिए इस्तेमाल करता था। आप भी ऐसा करके पांच बार फुटबॉल के सुपर बाउल प्रतियोगिता जीतने वाले टॉम ब्रेडी के जैसे बन सकते हो।
कामयाबी के लिए मेहनत को क्रेडिट देना आसान है। उदाहरण के लिए स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी ज़्यादातर बार अपनी सालों की ट्रेनिंग को अपनी जीत का सारा श्रेय देते हैं। वो अपने जीन्स और अन्य परिस्थितियों को बताना भूल जाते हैं, जैसे कि वो जिस घर में पैदा हुआ था उसके पास ही में एक ट्रैक था जिस पे वो रोज दौड़ा करता था, या फिर उसके माता-पिता इतने संपन्न थे कि वो उसकी भारी कोचिंग की फीस दे सके। निश्चित रूप से परिश्रम सफलता की कुंजी है, मगर याद रहे यह अपने आप में ही सब कुछ नहीं है। छठा सबक, स्वनियंत्रण सफलता का एक महत्वपूर्ण अंग है। आप अपना खाली समय कैसे बिताते हैं? किसी प्रोजेक्ट में जी तोड़ मेहनत से काम करके या फिर आराम से नेटफ्लिक्स के शो देखते हुए? खुद पर नियंत्रण और खाली समय को काम की चीज़ों जो लंबे समय में आपको फायदा देंगी में लगाना कामयाबी या कहें आपके भाग्यशाली होने के मौकों को बढ़ाता है। डेरेक सिवर्स एक करोड़पति हैं जिन्होंने सी डी बेबी के नाम से 1990 में एक कंपनी स्थापित की थी। सिवर्स ने अपने खुद के संगीत की सीडी यानी कि कैसेट बेचने के लिए एक क्रेडिट कार्ड खाता खुलवाया था। सीडी बेबी कंपनी का आइडिया उनके दिमाग में तब आया जब उनके एक दोस्त ने उनसे कहा कि क्या तुम दूसरे संगीत बैंडों की सीडी बेचने के लिए एक अलग वेबसाइट बना सकते हो। बस क्या था, एक हफ्ते में साइट बनकर तैयार हो गई और कुछ समय के बाद यही साइट दो करोड़ बीस लाख डॉलरों में बिकी। क्या किस्मत थी, है ना? दोस्त से सिर्फ एक छोटी सी बातचीत ने डेरेक को करोड़ों डॉलर का मालिक बना दिया। ये किस्मत के कारण नहीं हुआ। सिवर्स के दोस्त उन्हें द रोबोट के नाम से बुलाते हैं क्योंकि उनके पास किसी चीज पर लंबे समय ध्यान लगाने की कला मौजूद थी। सिवर्स को जब भी कोई नया कौशल सीखना होता था तो वो एक दो हफ्ते तक दुनिया से अलग रहकर उस पर मन लगाकर काम करते थे। उदाहरण के लिए उन्नीस सौ तिरानवे में जब सिवर्स ने पहली बार इंटरनेट नामक शब्द सुना तो उन्होंने सिर्फ इसे इस्तेमाल ही नहीं किया बल्कि साथ ही साथ प्रोग्रामिंग भाषा भी सीख ली ताकि वो अपनी खुद की वेबसाइट भी बना सकें। दुर्भाग्य से खुद पर नियंत्रण स्थापित करने की कला सीख पाना कोई आसान काम नहीं है। इसलिए जब भी आप खुद को नियंत्रित करने की कोशिश करें और असफल हो जाएं तो ज़्यादा निराश मत होइए। हमारे दिमाग के लिए उन चीज़ों को करना ज़्यादा आसान होता है जो कि वो पहले कई बार कर चुका है। इसलिए लोग जो कई सालों से रोज़ सुबह टाई बांधते हैं अपने आप ही बिना भूले इस काम को बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं, जबकि उन चीज़ों को करना जो हमारे लिए नई है हमारे दिमाग के लिए आसान नहीं होता है। जैसे पहली बार टाई बांधना सीखना या फिर दोस्तों के साथ टेलीविज़न देखने के बजाय कोई नई भाषा सीखना। नई चीज़ों को सीखने के लिए हमारे दिमाग के प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स हिस्से को अतिरिक्त मेहनत करनी पड़ती है। इसलिए नए काम को सीखना कठिन लगता है क्योंकि ये सच में होता है।
अर्धे ओस के द्वारा स्वशोधन कोई बहुत कठिन काम नहीं है। हम छोटी छोटी तकनीकों का इस्तेमाल करके खुद को नियंत्रित कर सकते हैं। जैसे बिस्कुट के डिब्बे को खाली रखकर अपने छोटे से खाने के लालच को दूर भगा सकते हैं और अपनी डाइटिंग पर ध्यान लगा सकते हैं। इसके अलावा अपने बड़े लक्ष्य बनाकर, जैसे दस साल में मुझे घर लेना है, जिसके लिए मुझे पैसे बचाने हैं, और अगर अभी मैं पार्टी करूंगा तो फिर घर खरीदने में दिक्कत होगी, खुद पर नियंत्रण स्थापित कर सकते हैं। इसलिए अपने आप पर स्वनियंत्रण स्थापित कीजिए। इसके बाद जैसे ही आपके पास भाग्यशाली होने का कोई मौका आएगा, आप आसानी से उसका फायदा उठा पाएंगे, ठीक वैसे ही जैसे डेरेक सिवर्स ने उठाया था। सातवां सबक, दूसरे लोगों के साथ जुड़ने से नए अवसरों का निर्माण होता है। आप क्या जानते हैं, इससे ज़रूरी बात यह है कि आप किसे जानते हैं। ये धारणा एक सही धारणा है क्योंकि इसमें सच छुपा हुआ है। शायद हो सकता है कि आप अपने फील्ड के सबसे प्रतिभाशाली लोगों में से एक हों, लेकिन यदि आप अपने फील्ड के दूसरे लोगों के संपर्क में नहीं रहते हैं तो हो सकता है कि आपको अपनी प्रतिभा दिखाने का कोई अवसर ही ना मिले। उन्नीस सौ नब्बे में मनोवैज्ञानिक कैथरीन गयुफ्रे ने New York fine art photography scene में जाकर वहां सामाजिक संबंध कामयाबी को किस तरह प्रभावित करते हैं इसकी जांच की। इसके लिए उन्होंने लोगों और उनके सामाजिक संपर्कों की जांच पड़ताल की। जांच में उन्हें तीन तरह के लोग मिले। पहले थे संघर्षशील लोग जो अपने जीवन में असफल हो गए थे। दूसरे थे वे फोटोग्राफर जिनके क्यूरेटर और अन्य कलाकारों के साथ अच्छे संबंध थे। उनका करियर ठीक-ठाक चल रहा था, लेकिन बहुत ज़्यादा कामयाब ये भी नहीं थे। और फिर थे तीसरे तरह के लोग, कामयाब फोटोग्राफर, जिन्हें रोज़ किसी न किसी बड़ी कला पत्र पत्रिका से ऑफर मिलता रहता था। इस तरह के लोग बाकी से थोड़े से अलग थे। इनके उन लोगों से ज़्यादा सामाजिक संबंध थे जो और भी काम के लोगों से संपर्क में थे। कुल मिलाकर कहें तो उनके पास एक विशाल नेटवर्क था। कैथरीन ने ध्यान से निरीक्षण किया तो पाया कि पहले के दो तरह के लोगों ने जो चित्र भेजे थे वे अस्पष्टता से रहित थे। ऐसा नहीं था कि उनकी कला ज़रूरत से ज़्यादा खराब नहीं थी, बल्कि कुछ मामलों में तो बहुत ही शानदार थी, लेकिन उनमें बस एक ही चीज़ की कमी थी और वो थे उनके सामाजिक संबंध। इसलिए एक फाइन आर्ट फोटोग्राफर जो कि लोगों के साथ सकारात्मक और रुचिकर बातचीत कर सकता है और मित्रवत संबंध बना सकता है, जल्दी से आगे बढ़ जाता है। और ठीक ऐसा ही किसी भी दूसरे पेशे के लिए भी सही है। लेकिन हम में से ज़्यादातर लोग स्वाभाविक रूप से किसी व्यक्ति से आर्ट गैलरी की दहलीज पर बातचीत शुरू नहीं कर सकते। हम सामाजिक संबंधों में पड़ते हैं तो घबराने लगते हैं और अजीब सा व्यवहार और हाव-भाव दिखाने लगते हैं। हम उन्हें अपनी बाहें बंद करते और कहते सुनते हैं, दूर रहिए, बजाय इसके कि मैं अपनी स्वेटर आज घर पर भूल आया हूँ।
इस तरह की बातें लोगों से आपके संबंधों को मजबूत कर सकती है। इसलिए लोगों से अपने संबंध मजबूत करने के लिए आपको दूसरे लोगों में गहरी रुचि दिखानी होगी। दूसरे लोगों में स्वाभाविक रूप से रुचि जाहिर करें। उन्हें मुस्कुराहट और झुकाव जैसे सिग्नलों से दोस्ती का संकेत दें। अगर आप यूं ही किसी स्थान पर आनंदमय रूप से चहलकदमी कर रहे हैं तो लोग आपकी खुशमिजाजी को देखकर आपकी ओर आकर्षित होंगे और आपको अपनी बातचीत में शामिल करना पसंद करेंगे। याद रखिए, इंसान एक सामाजिक प्राणी है। जिस तरह हम सेक्स और खाने की तरफ आकर्षित होते हैं, ठीक उसी प्रकार हम स्वाभाविक रूप से मुस्कुराने वाले और मिलनसार लोगों की तरफ ज्यादा आकर्षित होते हैं। आठवां सबक, नई चीजों के बारे में जिज्ञासा रखना आपकी किस्मत के मौकों को बढ़ा सकता है। टोनी साइह को पहली बार कारोबार के क्षेत्र में असफलता तब मिली जब वे सिर्फ नौ साल की उम्र के थे। उनके कारोबार की योजना सीधी सरल थी। वे डब्बे भर कीड़े लाते थे, उन्हें प्रजनन के लिए छोड़ देते थे और जैसे ही वे नए कीड़ों को पैदा करते थे तो टोनी जाकर उन्हें बेच आते थे। दुर्भाग्य से टोनी की कोमलता उस वक्त इस कारोबार में छुपे हुए जोखिम को नहीं पहचान पाई और एक दिन उनके डिब्बे से सारे कीड़े उन्हें बिना कोई आर्थिक लाभ दिए भाग गए। लेकिन इस घटना से टोनी के कारोबारी दिमाग को कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ा, बल्कि वे इस घटना के बाद और अधिक जिज्ञासु और नए मौकों को तलाशने में माहिर हो गए। इसके बाद उन्होंने एक अखबार शुरू किया और उसमें लोगों के विज्ञापन देकर पैसे कमाना शुरू कर दिया। उन्होंने हार्वर्ड विश्वविद्यालय में बार टेडिंग मतलब बार में पेय पदार्थ परोसने का प्रशिक्षण लिया और साथ ही साथ गायों का दूध कैसे दुहना है ये भी सीखा। उन्होंने मैकडोनल्ड्स के बर्गर को एक डॉलर में खरीदकर उसे तीन डॉलर में बेचने का काम करके भी पैसे कमाए। टोनी ने कभी भी एक ऑनलाइन जूते बेचने वाली कंपनी का मालिक बनने का सोचा ही नहीं था। जब एक एंटरप्रेन्योर उनके पास जैपोस का आइडिया लेकर आया तो उन्होंने एकदम से उसे मना कर दिया, क्योंकि जूतों का कारोबार करने में उनकी कतई रुचि नहीं थी। लेकिन हमेशा की ही तरह जैपोस को लेकर भी वो जिज्ञासु हो गए। बाजार में मौजूद अवसरों पर उनकी निगाहें गईं और उन्होंने इस अवसर के लिए हाँ कर दी। सन 2008 तक जैपोस जूते बेचकर एक अरब डॉलर कमा रही थी। आखिरकार अमेजन ने कंपनी को खरीदकर टोनी को करोड़पति बना दिया। ज्यादातर लोग चीजों के प्रति जिज्ञासु नहीं होते हैं, जिस कारण उन्हें सफल होने के लिए कम ही मौके मिल पाते हैं। जैसे कि हमें पता है कि इंसान स्वाभाविक रूप से जानी पहचानी चीजों की तरफ ज्यादा आकर्षित होता है, इसलिए अज्ञात चीजों से मिलने पर भय लगता है। जैसे कि किसी ऐसी पार्टी में जाने से जहां पर हम किसी को नहीं जानते हैं। इससे हमारा दिमाग इनहिबिशन मोड में चला जाता है और हम कुछ नहीं कर पाते हैं। नई चीजों के बारे में जिज्ञासु और सतर्क रहना स्व अविरत चीजें हैं।
अगर आप एक अनजान महफिल में नहीं जाते हैं तो इसका मतलब है कि आप नई चीज़ों को हैंडल करना सीखने के मौके गंवा रहे हैं और अपनी यथास्थिति में बने रहने के लिए प्रतिबद्ध हैं। अगर आप उस महफिल में जाएं तो हो सकता है कि आपकी वहां किसी नए आदमी के साथ जान पहचान हो जाए जो आपको दूसरी पार्टी में भी बुलाए, फिर तीसरी, जब तक कि आप किसी खास आदमी से नहीं मिल जाते। वो खास आदमी आपका भावी जीवन साथी हो सकता है या कोई शानदार कारोबारी मित्र हो सकता है। इसलिए चाहे आपका दिमाग कितना ही विरोध क्यों ना कर रहा हो, कुछ नया करने का ज़रूर सोचें और करें भी। कुछ तरीके हैं जिनसे आप अपने दिमाग को सक्रिय स्थिति में आसानी से ला सकते हैं। जैसे कि आप अपने मित्रों के साथ ज़्यादा समय बिता सकते हैं, क्योंकि दोस्त नई चीज़ों को करने में सहायक होते हैं। या फिर अगर आप कुछ जोखिम भरा काम कर रहे हो तो उसके लिए पहले से ही पैसे भी बचा कर रख सकते हैं। इसके अलावा आप कम चिंतित रहकर और अपने आत्मविश्वास को मजबूत बनाकर अनजाने डरों का आसानी से सामना कर सकते हैं। चीज़ों को हाँ कहना सीखें। और अंत में कहना चाहूंगी, हर कोई भाग्यवान बनना सीख सकता है। कुल मिलाकर जिंदगी कभी-कभी बेईमान सी मालूम पड़ती है। किसी को ढेर सारी किस्मत दे देती है तो किसी के भाग्य को मिटा कर रख देती है। ये सच है कि बहुत सारी चीज़ें हमारे नियंत्रण से बाहर होती हैं, लेकिन ये भी सच है कि जब हम ये जानने लगते हैं कि हमारा दिमाग कैसे काम करता है और कैसे कुछ अनजानी चीज़ें और क्रियाएं हमारे व्यवहार को अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती हैं, तब हम ये भी सीखने लगते हैं कि भाग्यशाली कैसे बना जा सकता है। भाग्यशाली बनने के लिए अपना सर्वाधिक प्रयास करें, अपना सामाजिक दायरा बढ़ाएं, जिज्ञासु रहिए और नई चीज़ों को करने का साहस करें। क्या करें? रोज़ नई नई चीज़ों को सीखकर अपने भाग्य के मौकों को बढ़ाइए। जितना हो सके अलग-अलग क्रियाकलापों को करने का प्रयास कीजिए। कंप्यूटर प्रोग्रामिंग सीखिए, फ्रेंच भाषा सीखिए या फिर कोई नया खेल खेलिए। हो सकता है इससे आप खुद में कोई ऐसा हुनर ढूंढ पाए जिसके बारे में आपको पता भी नहीं था, या फिर हो सकता है आप अपने भावी कारोबारी दोस्त से मिल पाए। अगर इनमें से कुछ भी ना हो फिर भी कम से कम आपको ये तो पता चल जाएगा कि कौन-कौन सी चीज़ें आप कर सकते हो और कौन-कौन सी नहीं।